वो तो हमेशा देश के खिलाब काम करते आए हैं अगर वो कांस्टूशन के खिलाब काम करते आए जब समीदान बना तो जलाने माले लोग फूल थे प्रियोटिक लोग सिर्फ कॉंग्रेस में हैं देश में और भी कहीं पुर्बानी दिये देश के आजादी के लिए वहां पर लोग हैं इसे टॉंट मार के बात करने से ये कोई मैं उसको सीरियस नहीं लेगा यह कहिने का मतलब यह है कि वो उनको अब हमारे को नीचे दिखाने क्याने के लिए काम कर गया कॉंग्रेस पार्टी इस प्रिश्ट प्रेटिक प्रटी हैं तॉजांड एंड लैक्स अप पीपल वेंट टू जेल डाइड इन फ्रीडम मोवमेंट इन्होंनों कहीं भी नहीं और प्रेट्रीम की बात करते हैं एक जब हम कास्ट सेंसस की बात कर रहे हैं यह इसलिए कि welfare measures लाने के लिए cash census की बात हो रही है इसका मतलब यह नहीं कि हम जो पूछने वाले या गरीबों की मदद करने वाले patriotic नहीं है वो ही patriotic है वो तो हमेशा देश के खिलाब काम करते हैं अगर वो constitution के खिलाब काम करते हैं जब समीदान बना तो जलाने माले लोग कोन थे यह लोग थे और मनुस्मृति को लाओ और यह समीदान को हटाओ उनका नारा था और तिरंगे जंडे को भी उन्हें अपना जंडा नहीं माना तो ऐसे लोगों के पास पैट्रियोर्टिजम है पैट्रियोर्टिक लोग सिर्फ कॉंग्रेस में हैं देश में और भी कहीं कुर्बानी दिये देश के आजादी के लिए वहाँ पर लोग हैं दूसरे पाटीज में लोग यह तो हमेशा अपनी जान की रक्षा के लिए यह ब्रिटिशरों को शरण गए थे ऐसे लोग हमको सिकाना यह उनको शोबा नहीं देता आपकी करें लंबी उम्र आप जीए अमिशा ने का जो आपने जो बोला था कि पडानमंत्री को हटा के ही मैं दम लूँगा तो उन्होंने का कि विक्सित भारत देखें आप 2047 तक विक्सित भारत बनाएंगे तब तक आप जीए देखवा इसे टॉंट मार के बात करने से कि यह कोई मैं उसको सीरियस नहीं लेगा यह उन्होंने अपने स्टाइल में औरे मेरा विक्सित भारत देखो तुम सव साल जिद देड़ सव साल चींगे सवा सो सा यह कहने का मतलब यह है कि वो उनको हमारे को नीचे दिखाने के लिए वो काम करें लेकिन पहले जो कि वो